राश्ट्विय सहकारी विकास निगम योचना के तहर जनपत पौड़ी का मर्च से विभाग लगातार युवाओं को रोजकार से जोडने में एहम भूमिका निभारा है बदादे कि NCDC योचना के माध्यम से जनपत में दो दर्जन से अधिक समू द्वारा कम ब्यासतर पर लोन लेने के बार मर्च से पालन के शेत्व में काम कर रहे हैं चाकी सेट शेत्व के अंतरगत रवेंद्र सिंग द्वारा वीते एक वर्ष में 9 कुंटल मर्च से का उतपादन किया गया जिससे उन्हें 50 प्रतीशत के करीब मुनाफ़ा भी हुआ वहें रवेंद्र सिंग ने बताया कि उन्होंने 4 वर्ष पहले मर्च से पालन शुरू किया और आज उनके साथ एक दरजन लोग चुड़े हैं जिनने वो गाउ में रहकर ही रोजकार दे रहे हैं इस तरह से मच से पालन ना केवल आजिविका का मजबूत साधन बन रहा है बलक्यानी लोगों को रोजकार के अफसर भी प्रतान कर रहा है पौड़ी से मुकेश बच्छेती की रिपॉर्ट कि इस हम उतके ब्चितो को रहा हैं कि दोगा है रौँ नहीं को देखे इंठाव में में लोगों से इसने अर जिए घ्रत मे लीए नहींये रहा है काफी बेन ागी उतक देग सर्व ड्रें के लिए सेट के लिए हर चीज के लिए फैसा प्रवाइड किया तो मैं लगातार कॉंटेक्ट में रहता हूं यहां वजू इस अपना इस तो जब मैंने खुछ सभाइम से काम के काफी इन्वेश्टमेंट गया तो इस में इन्वेश्टमेंट करने के बाद मुझे पता लगा कि इसमें काफी लाब मिलाया सब इसके लिए क्योंकि इतना मैंने इन्वेश्टमेंट कि यह तो जब रिटन उसकी जो रिटन आता था उतना वगा बराबर कर आता था तो जब मुझे मस्टेव लाग से हल्प मेली तो में वो उसका 50% को बेनिफिट में जाता है एंसी डीसी कि इस वर्स 24 पत्ची से हमारे जन्पत में का इमान है और हमने अभी तक अलगला बितास कंड़ों में अलगा आठ प्रात्मिक सुसाइटीज वाना दिया इस वर्स का उत्पादन में एक खासकार है रविन सिंग जिनके फके तोक स्वायत से सहकारी का नाम की समिती है और उन के द्वारा लोकल बाजार में ही अब थाइसों से तीर्सों की घर्पे मुश्रियों को बेचा जाए दूसरी और इसे योजनी का फायदा यह है कि अगर लाभारती को अपना लाभारती अंस लगाने में दिक्कत हो रही है तो वो सीधे विभाग को एप्रोच कर रहा है और बिना किसी ज्यादा फॉर्मालिटीज के विभाग उनको 9.75 की दर पे ब्यास दर पे उनको लोग सरलता से उपलप्त करा रहा है जिसका वो प्रेयोग अपनी योजना को पूल करने में और योजना को और अच्छा करने में लड़ा से